हेलो एवरीवन, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं आप सभी को क्लास टेंथ का मैथ का exercise 1.3 के क्वेश्चन नंबर वन के हल करके बताऊंगा। देखिए 1.3 एक्सरसाइज काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसमें से हमेशा एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है। और प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो बिल्कुल आसानी से समझ जाएगा। और यही क्वेश्चन सिर्फ नहीं समझिएगा, इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन है, जैसे रूट सात रहेगा, रूट थ्री रहेगा, रूट ग्यारह रहेगा, कोई भी रहेगा, बिल्कुल आप आसानी से इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप बना सकते हैं, बस सिर्फ अंक चेंज रहेगा। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो देखिए क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो ये देखिए अपरिमेय है, तो आप इसको अपोजिट यानी उल्टा मान लीजिए कि रूट पाँच एक क्या है, परिमेय संख्या है। इस तरीके से आपको हमेशा हर क्वेश्चन में करना है। तो मान लेते हैं हल में माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। जब परिमेय है तो आपको पता होगा कि यह किसके बराबर होना चाहिए, p बटे क्यू के। p बटे क्यू की जगह आप a बटे बी, बी भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। तो रूट पाँच किसके बराबर होगा, p बटे क्यू। और p बटे क्यू क्या है, यानी p और q क्या है, एक सअभाज्य संख्या है। तो लिख लेंगे p जहाँ जहाँ p और q सअभाज्य है, सअभाज्य अभाज्य संख्या है और q is not equal to zero है, यानी q के मान कभी जीरो नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये बात आपको ध्यान में हमेशा रखना है, p बटे q, जहाँ p और q सहअभाज्य है। तो सहअभाज्य क्या है, जिसका मस एक हो वह सहअभाज्य है। तो p और q आपको पता है यह दोनों किसी संख्या से कटेगा नहीं, तो नहीं कटेगा तो इसका मस क्या है, एक है, तो एक है तो यह क्या है, स p और q क्या है, एक सहअभाज्य संख्या है। और परिमेय संख्या हमको आपको पता होना चाहिए कि q के मान कभी जीरो नहीं होता है, इसीलिए लिख दिया है कि q जीरो के बराबर नहीं है, ठीक है, यानी q के मान जीरो नहीं है। अब क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करेंगे, तो लिखेंगे दोनों तरफ, दोनों तरफ वर्ग करने पर। तो देखिए दोनों तरफ वर्ग करने पर तो एक तरफ क्या है, रूट पाँच है, तो इसका वर्ग करेंगे यानी स्क्वायर करेंगे, और एक तरफ एक तरफ क्या है, पी बटे क्यू है, तो पी बटे क्यू का स्क्वायर करेंगे तो रूट पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पाँच ही हो जाएगा, यानी पच्चीस होगा तो पच्चीस का वर्गमूल यानी रूट में रहेगा तो वर्गमूल निकाल देंगे तो पाँच हो जाएगा। पी के स्क्वायर करेंगे तो पी स्क्वायर और क्यू का स्क्वायर करेंगे तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, इतना आपको ज़रूर समझ में आया होगा। तो चलिए आगे देखते हैं। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, पाँच पाँच में इस क्यू से गुना कीजिएगा तो पाँच क्यू स्क्वायर हो जाएगा और इधर क्या बच जाएगा, पी स्क्वायर। तो क्यू स्क्वायर के मान निकालिएगा तो इधर पी स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा, पाँच, क्योंकि क्यू स्क्वायर का गुणांक पाँच है तो इधर भाग हो जाएगा। तो आपको पता हो गया यानी क्यू के मान कितना आया, क्यू के मान आपको क्यू स्क्वायर का मान पी स्क्वायर बटे पाँच आया। इसको मान लेंगे समीकरण एक। और एक बात मैं बता देता हूँ, एक मतलब परिमेय है इसी चैप्टर में एक दशमलव तीन में, यानी आपको पता होना चाहिए परिमेय है कि अगर ए स्क्वायर पी से विभाज्य है तो ए भी पी से विभाज्य होगा। ये बात आपको ध्यान में रखना है कि अगर ए स्क्वायर पी से विभाज्य है तो ए भी क्या होगा, पी से विभाज्य होगा, पी अभाज्य संख्या है, समझ गए ना। तो उसी परिमेय से तो यहाँ देखिए पी स्क्वायर किससे विभाज्य है, पाँच से, तो पी स्क्वायर को हम पाँच से भाग देते हैं तो कितना आता है, क्यू स्क्वायर, यानी पी स्क्वायर पाँच से विभाज्य है तो पी भी किससे विभाज्य होगा, पाँच से। तो यही बा, बात यहाँ लिख देंगे, अर्थात अर्थात पी स्क्वायर पाँच से विभाज्य है, पाँच से विभाज्य है या भाज्य है लिख सकते हैं, विभाज्य है। तो जब पी स्क्वायर पाँच से विभाज्य है तो कौन भी विभाज्य होगा, पी भी किससे विभाज्य होगा, पी भी पाँच से विभाज्य होगा, होगा ये लिख सकते हैं, पी भी पाँच से विभाज्य होगा। ठीक है, यही परिमेय से एक दशमलव तीन से, यानी आपको बता देता हूँ, अगर मान लीजिए पंद्रह का स्क्वायर पाँच से विभाज्य है तो पंद्रह भी किससे विभाज्य होगा, आपको पता होना चाहिए, पंद्रह भी पाँच से विभाज्य होगा, 1.3 परिमेय कहता है। तो हंड्रेड परसेंट जब पी स्क्वायर पाँच से विभाज्य है तो पी भी क्या होगा, पाँच से विभाज्य होगा। अब एक चीज़ समझिए, जब पी स्क्वायर में हम पाँच से भाग देते हैं तो क्यू स्क्वायर आता है, तो पी में भी पाँच से भाग देंगे तो कुछ ना कुछ तो आएगा। तो मान लेते हैं कि पी में अगर हम पाँच से भाग देंगे तो आपको आ गया ए या एम मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं। एम क्या है, जहाँ एम, एम एक पूर्णांक है, पूर्णांक आपको पता होना चाहिए, माइनस वाला वन टू थ्री और जीरो, यह क्या है, पूर्णांक है, तो एक पूर्णांक है।
पूर्णांक है। तो इतना आप समझ गए होंगे कि माना कि पाँच मतलब मान लिए है, आप की भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। पी बटे पाँच बराबर एम, एम के जगह आप ए भी लिख सकते हैं, क्योंकि पी में अगर हम पाँच से भाग देंगे तो कुछ ना कुछ आएगा, तो वही हम क्या लिख दिए, एम आया है, जहाँ एम क्या है, एक पूर्णांक है। अब इधर क्या कीजिएगा, इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा, तो पी में एक से करेंगे तो पी और पाँच में एम से करेंगे तो पाँच एम। अब इस मान को क्या करेंगे, पी बराबर पाँच एम समीकरण इसको एक में रखेंगे, तो लिख देंगे इस मान को, यानी इस मान को समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में, एक में रखने पर आप इस तरह से भी लिख सकते हैं कि समीकरण एक में p बराबर पाँच एम रखने पर कोई दिक्कत नहीं है। तो समीकरण एक कितना है, समीकरण ए है क्यू स्क्वायर बटे पी स्क्वायर बटे पाँच, क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे पाँच है। तो क्यू स्क्वायर लिख देंगे, पी के मान है पाँच एम, तो पाँच एम रख देंगे इसका स्क्वायर और बट्टे क्या है पाँच है तो पाँच हो जाएगा। अब देखिए इसको हल करेंगे तो क्यू स्क्वायर बराबर पाँच के कितना हो जाएगा पच्चीस एम स्क्वायर और नीचे क्या है पाँच, पाँच से काट देंगे तो पचास पच्चीस, यानी क्यू स्क्वायर बराबर आपको आ जाएगा इधर पाँच एम स्क्वायर। तो क्यू स्क्वायर बराबर क्या है पाँच एम स्क्वायर। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको पता हो गया कि क्यू स्क्वायर बराबर पाँच एम स्क्वायर है, तो इसीलिए आपको पता हो गया कि एम इधर है तो एम स्क्वायर बराबर इधर गुणांक में पाँच है तो क्यू स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा पाँच, या इसको इसी तरीके से भी लिख सकते हैं, इसीलिए एम स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर बटे पाँच। यानी यहाँ समझ आइए, यहाँ भी क्यू स्क्वायर में पाँच से भाग देते तो कितना आता है एम स्क्वायर, यानी क्यू स्क्वायर पाँच से विभाज्य है तो क्यू भी किससे विभाज्य होगा पाँच से विभाज्य होगा, ठीक है ना। तो लिख देते हैं, अर्थात इसी तरीके से यहाँ लिख देंगे, अर्थात क्यू स्क्वायर पाँच से विभाज्य है, पाँच से विभाज्य है, विभाज्य है, अतः क्यू भी पाँच से विभाज्य होगा। समझ गए ना। इसी तरीके से यहाँ भी करे हैं, यानी अर्थात पी स्क्वायर पाँच से विभाज्य है तो पी भी पाँच से विभाज्य होगा। यहाँ भी अगर अतः लिख दीजिए, समझ गए, तो इतना आप जरूर समझ गए होंगे। अब एक बात समझिए, यहाँ क्यू भी कि किससे विभाज्य है, पाँच से विभाज्य है, और यहाँ पी भी किससे विभाज्य है, पाँच से विभाज्य है। तो आपको पता है कि पी और क्यू में उभयनिष्ठ गुणनखंड कितना है, पाँच है। तो आपको पता है कि यह सअभाज्य संख्या नहीं है। अब यहाँ देखिए क्यू भी पाँच से विभाज्य है और पी भी पाँच से विभाज्य है, तो आपको पता है कि पी और क्यू का एक गुणनखंड क्या है, उभयनिष्ठ गुणनखंड पाँच है। तो आपको पता होना चाहिए कि जब गुणनखंड इसका उभयनिष्ठ गुणनखंड पाँच है तो यह सअभाज्य संख्या नहीं है, क्योंकि सअभाज्य संख्या हम आपको बताए थे जिसका गुणनखंड यानी जिसको अगर हम मसा निकालते हैं तो कितना होता है, एक, या ऐसे भी बोल सकते हैं कि सअभाज्य संख्या के उभयनिष्ठ गुणनखंड एक होता है। तो यहाँ एक नहीं क्या है, पाँच है। समझ गए। तो यही बात हम चलिए लिख देते हैं, लिख देते हैं P और Q में पाँच उभयनिष्ठ गुणनखंड है, P और Q में पाँच उभयनिष्ठ गुणनखंड है, गुणनखंड है। अतः P और Q क्या नहीं है, सअभाज्य संख्या नहीं है, क्योंकि सअभाज्य रहता है तो आपको पता है कि उसका उभयनिष्ठ गुणनखंड एक होता है। P और Q सअभाज्य संख्या नहीं है, अभाज्य संख्या नहीं है। समझ गए ना, क्या है, सअभाज्य संख्या नहीं है। इसीलिए जो हम माने थे वो गलत है, इसलिए हमारी मान्यता गलत है, गलत है। अतः रूट पाँच, रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, संख्या है। यही बात आपको लिख देना है। P और Q में पांच उभयनिष्ठ गुणनखंड है, अतः P और Q सहभाज्य संख्या नहीं है, इसलिए हमारी मान्यता गलत है। अतः रूट पाँच एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, क्योंकि अगर परिमेय रहता तो उसका उभयनिष्ठ गुणनखंड कितना होता, एक होता। समझ गए ना। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा, और समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।